Hello class 11th, welcome to our channel ZENITH GURU। मैं हूं आपका मेंटर Ashutosh Mishra और आपके लिए मैंने स्टार्ट कर रखा है बहुत ही प्यारा यूनिट जिसका नाम है cytology। Cytology में अभी तक हम लोग बहुत कुछ देख चुके हैं। पहले इंट्रोडक्शन देखा, सेल थ्योरी देखा, फिर उसके बाद टाइप्स ऑफ सेल देखा, ओवरव्यू ऑफ सेल देखा। टाइप्स ऑफ सेल में eukaryotic cell, prokaryotic cell, prokaryotic cell के भी जितने भी थे covering, outer layer, inner layer सब डिस्कस कर लिया हमने। उसके बाद यूकैरियोटिक सेल में सेल मेम्ब्रेन देखा, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम देखा जिसमें हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी अपरेटस और लाइसोसोम और वैक्यूल के बारे में देखा था। फिर उसके बाद मैंने माइटोकॉन्ड्रिया बताया। माइटोकॉन्ड्रिया के बाद आज जो हम सेल ऑर्गेनेल स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम है प्लास्टिड। ठीक है, प्लास्टिड जो है बेसिकली वो प्लांट सेल में पाया जाता है। पी से प्लास्टिड, पी से प्लांट सेल, याद रखिएगा। प्लास्टिड का काम होता है स्टोरेज करना। कुछ भी स्टोर कर सकता है, कलर स्टोर करेगा, फूड स्टोर करेगा, है ना, या फिर क्लोरोफिल स्टोर करेगा, यही होगा। तो जो चीज स्टोर करेगा वो सेल ऑर्गेनेल जो कुछ स्टोर करेगा उसको हम बोलेंगे प्लास्टिड। तो चलिए एनसीईआरटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं क्या लिखा है एनसीईआरटी में। हाँ देखिए, प्लास्टिड थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं मैं। Plastid are found in, plastid are found in plant cell, in all plant cell, ठीक है, इन यूग्लेनॉइड। यूग्लेनॉइड बता दिया था मैंने क्या होता है यूग्लेनॉइड, एक प्रोटिस्टा का मेंबर है यूग्लेनॉइड। ठीक है, यूग्लेनॉइड को हम लोग कनेक्शन मानते हैं, लिविंग सॉरी प्लांट और एनिमल का कनेक्शन मानते हैं, लिविंग और नॉन लिविंग का कनेक्शन हम वायरस को मानते हैं। ठीक है ना, यूग्लेनॉइड को हम बोलते हैं connecting link between plants and animal. Light की प्रेजेंस में ये प्लांट की तरह बिहेव करता है, लाइट की एब्सेंस में ये एनिमल की तरह बिहेव करता है। ठीक है, तो लिखा है plastid are found in all plant cell and in euglenoid. These are easily observed under the microscope. इसको हम माइक्रोस्कोप से इजीली देख पाएंगे। As they are large they bear some specific pigment. ठीक है, पिगमेंट का मतलब होता है colour, thus imparting the specific colours to the plants. ठीक है, based on the type of pigment plastid can be classified into chloroplast, chromoplast and leucoplast. Chromoplast and chloroplast and leucoplast. अगर प्लास्टिड के पास क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल बेसिकली ग्रीन पिगमेंट होता है, क्लोरोफिल की वजह से प्लांट ग्रीन दिखती है। अगर क्लोरोप्लास्ट के पास क्या है, क्लोरोप्लास्ट के पास क्या है, क्लोरोफिल है, सॉरी, अगर प्लास्टिड के पास क्लोरोफिल है तो उसको क्लोरोप्लास्ट बोलेंगे। अगर प्लास्टिड के पास दूसरे कलर हैं उसको हम बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट। ठीक है, क्या होता है आपने देखा होगा, आ, कोई फ्रूट ले लीजिए, मान लीजिए फ्रूट जो है, जैसे कि आम की बात करें, आम पहले हरा होता है, जब वो कच्चा होता है तो वो हरा होता है। तो जब हरा है तो हरा किसके वजह से होगा? क्लोरोफिल की वजह से, यानी कि उसमें उसके सेल्स में क्या प्रेजेंट होगा, क्या प्रेजेंट होगा? क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। कुछ दिनों के बाद वो पीला हो जाता है या अपने ओरिजिनल रंग में आ जाता है, लाल पीला जो भी है वो उस कलर में कन्वर्ट हो जाता है। ध्यान से देखिए, पहले उसके पास क्या था? क्लोरोप्लास्ट। जब वो दूसरे कलर में कन्वर्ट हो गया तो जाहिर सी बात है उसके जो सेल ऑर्गेनल में जो क्लोरोप्लास्ट जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गया होगा? क्रोमोप्लास्ट में। क्रोमा मतलब कलर होता है। तो यहाँ पे दिख रहे हैं ना, ये, ये लिखा है ना क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। अगर उसके पास क्लोरोफिल है तो उसको हम बोलेंगे क्लोरोप्लास्ट। उसके अलावा जितने कलर हैं, उसके अलावा जितने कलर हैं, अगर प्लास्टिड स्टोर करेगा तो उस प्लास्टिड को बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट। ये आपस में एक्सचेंज होते रहते हैं, क्लोरोप्लास्ट क्रोमोप्लास्ट में चेंज हो जाएगा, ठीक है। आप देखते हैं ना, आम हरा था पहले, फिर पीला हो गया, इसका मतलब क्या, पहले उसके पास क्या था? क्लोरोप्लास्ट था, बाद में उसके पास क्या आ गया? क्रोमोप्लास्ट आ गया। क्लियर हो गया, ये हुआ क्लियर। और तीसरा क्या है? ल्यूकोप्लास्ट। अगर प्लास्टिड फूड को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। क्या है, अगर प्लास्टिड क्लोरोफिल को स्टोर करता है तो उसको हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। अगर वो कलर को, क्लोरोफिल के अलावा दूसरे कलर को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट। अगर वो फूड को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। ये क्लियर हो गया। आगे देखिए क्या लिखा है, the chloroplast contain chlorophyll and carotenoid pigment which is responsible for trapping light energy essential for photosynthesis. ये आपको पता ही होगा कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्या, आ, क्लोरोफिल की बहुत जरूरत होती है, क्योंकि क्लोरोफिल क्या करता है, लाइट को ट्रैप करता है, लाइट एनर्जी को ट्रैप करता है, पकड़ता है, ठीक है। In chromoplast fat soluble carotenoid important है, ये इंपॉर्टेंट है। क्रोमोप्लास्ट में क्या होता है, fat soluble carotenoid pigment. Pigment का मतलब था colour, like carotene, xanthophyll, carotene and xanthophyll and other are present, ठीक है। आपको पता है ब्राउन एल्गी जो है वो ब्राउन किसके वजह से होती है, फ्यूकोजेंथिन और जेंथोफिल की वजह से। लिखा है ना जेंथोफिल, आपने प्लांट किंगडम में पढ़ा होगा, वैसे मैं करा रहा हूँ, लाइव लेक्चर आ रहे हैं रोज प्लांट किंगडम के, उसको अगर देखा नहीं तो जरूर देखिएगा, ठीक है। This give the part of plant yellow orange red colour. Chromoplast की वजह से जो प्लांट है येलो ऑरेंज और रेड दिखती है, ठीक है। The leucoplast are the colourless plastid varied in, uh, varied shapes and size with stored nutrient, very important, stored nutrient. अब न्यूट्रिएंट में देखिए क्या हो सकता है, अगर वो, अगर ल्यूकोप्लास्ट कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करेगा, अगर वो कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे अमाइलोप्लास्ट। क्या बोलेंगे? अमाइलोप्लास्ट, ठीक है, अमाइलोप्लास्ट। एग्जाम्पल क्या होगा? पोटैटो। पोटैटो के अंदर, पोटैटो के अंदर, पोटैटो क्या है? प्लांट, उसके अंदर प्लांट सेल ही तो होगा, उसके सेल में जो प्लास्टिड है वो क्या करता है? स्टोर करता है कार्बोहाइड्रेट को, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? अमाइलोप्लास्ट।
अगर वो प्रोटीन को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एल्यूरोप्लास्ट। इसमें लिखा नहीं है शायद, आई थिंक। उसको हम बोलेंगे एल्यूरोप्लास्ट, ठीक है, एल्यूरोप्लास्ट। अगर वो फैट को स्टोर करेगा तब हम उसको बोलेंगे इलियोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट, ठीक है, क्या बोलेंगे उसे हम? इलियोप्लास्ट। क्लियर हो गया ये, ठीक। हाँ ये रहा ना एल्यूरोप्लास्ट, स्टोर प्रोटीन। तो क्या सीखा हमने बेसिकली, ध्यान से देखिए यहाँ पे हमने सीखा जो प्लास्टिड जो होता है वो तीन टाइप का होता है। कौन कौन सा? एक होगा क्लोरोप्लास्ट, अगर वो क्लोरोफिल को स्टोर करे, अगर वो फैट सॉल्यूबल कैरोटेनॉइड पिगमेंट को स्टोर करे तो उसको हम बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट, अगर वो न्यूट्रिएंट या फूड को स्टोर करे तो उसको हम बोलेंगे ल्यूकोप्लास्ट। अब ल्यूकोप्लास्ट फर्दर तीन टाइप का होता है। अगर वो कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे अमाइलोप्लास्ट। अगर वो प्रोटीन को स्टोर करता है तो उसको हम बोलेंगे एल्यूरोप्लास्ट। अगर वो फैट या ऑयल को स्टोर करेगा तो उसको हम बोलेंगे इलियो, इलियोप्लास्ट, ठीक है। तो ये था आपका प्लास्टिड का इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम देखेंगे क्लोरोप्लास्ट के बारे में। वीडियो थोड़ा छोटा है लेकिन हमने एक मतलब कि कॉन्सेप्ट पर्पस से कि आपको थोड़ा सा देख के आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए इसलिए छोटे वीडियो बनाते हैं। cytology को इतना रखिए कि आप रोज पढ़ना है आपको cytology. cytology का रोज एक लेक्चर आता है, उसको देखिए, रोज उसके नोट्स बनाइए और रिवाइज करते रहिए। छोटा लेक्चर होता है, पांच सात मिनट का होता है, कोई बात नहीं, आप उसको देखिए और रिवाइज कीजिए, नोट्स बनाइए। इससे आपको क्या होगा, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आएगा, क्रिस्टल क्लियर इमेज होगा सारे सेल ऑर्गेनल का, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।